Ulka Mahajan एक राजनीतिक कार्यकर्ता हैं जो वंचित समुदायों के अधिकारों के लिए काम करती हैं। 1965 में कोल्हापुर में जन्मी Ulka Mahajan ने मुंबई के Nirmala Niketan school of social work से मास्टर्स की, जहां उन्हें गोल्ड मेडल मिला। पिछले 30 सालों से उल्का Raigad District में Katkari आदिवासी समुदाय के साथ काम कर रही हैं। भूमिहीन प्रवासी आदिवासी समुदाय के हक की लड़ाई के लिए उल्का ने Sarvahara Jan Andolan का गठन किया, जो कि अहिंसक साधनों से भूमि अधिकारों के लिए लड़ता है। उल्का के अन्य प्रेरणा स्रोत हैं जिनमें Marx, Gandhi, Phule, Ambedkar, ShivajiMaharaj शामिल हैं। Ulka society for rural tribal initiative की फेलो हैं और उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। नमस्कार Ulka ji, welcome to Ahimsa conversations.
नमस्कार,
तो बचपन से आपकी पहली यादाश्त क्या होगी अहिंसा के असूल या अनुभव के बारे में?
thank you. मेरे माता पिता बहुत असूल वाले ही थे लोग, पूरा परिवार ही, मेरे नाना जी, हमारे पूरे घर में। तो बचपन से लेकर छोटी छोटी चीजों में असूलों पर ही चलना है, ये शिक्षा हमेशा से मिलती रही। और तब स्कूलों में जो टीचर्स भी हुआ करते थे, उनका भी ये लगातार होता था। तो एक टीचर्स की एक पूरी जनरेशन वैसे थी और हम कहीं एक स्कूल में नहीं पढ़े, बहुत स्कूलों में पढ़ी हूँ मैं। यानी मेरे पिताजी गवर्नमेंट ऑफिसर थे, तो जहाँ हमारा ट्रांसफर होता था चले जाते थे। तो मेरे पिताजी को पढ़ने का शौक था, तो जहाँ भी हमारा ट्रांसफर होता था हम जाके पहले लाइब्रेरी ढूंढते थे। तो पहले पिताजी लाइब्रेरी में सदस्यता लेते थे ताकि हम भी उसमें जा सके, पढ़ सके। तो वो यानी प्रकृति के साथ मेरा बहुत जुड़ाव है। खेतों में जाना, खेलना हमारा बहुत सारा ऐसे ही होता था, जंगलों में खेलना, खेतों में खेलना। तो वो एक मेरे मुझे लगता है कि अपनी पर्सनालिटी का हिस्सा बन जाता है, जो आसपास का पूरा माहौल होता है। तो इसलिए शहरों में कभी ज्यादा मन नहीं लगा। उसके बाद भी मैं पढ़ाई के लिए जब यानी हायर एजुकेशन के लिए मुंबई में आना पड़ा, लेकिन पहला मौका जब मिला मुंबई से निकलने का, हम निकल गए। और उसके बाद तो मैं पिछले 30 सालों से रायगढ़ के पूरे आदिवासी इलाके में हम काम कर रहे हैं संगठन के साथ।
लेकिन मेरे पिताजी का एक अजीब सा मिक्सचर था, यानी वो मार्क्सवादी भी थे। मार्क्सवादी यानी वो किसी पार्टी में नहीं थे, लेकिन हमारे घर में जो साहित्य होता था उसमें काफी सारा होता था जो मार्क्सवादी होता था, सोशलिस्ट भी होता, क्योंकि साधना जो पीरियोडिकल तब से है वो हमारे घर में हमेशा होता था। मेरे पिताजी Gandhi जी के बहुत, यानी उन्होंने देखा था बचपन में, वो बहुत छोटे रहे होंगे जब देखा होगा उन्होंने, लेकिन उनका भी एक असर उन पर था। तो वो एक मिक्स सा हमारे ऊपर जो संस्कार होते रहे, तो इन सारे चीजों के होते रहे। तो ये बहुत सारी किताबें और यानी लोगों से मिलना जुलना, क्योंकि हमारा तबादला होता था और ट्रांसफर होती थी, तो नई जगह पर जाने से कि ये बहुत इनसिक्योरिटी वाली बात होती है कि आप हर एक साल या 2 साल बाद कहीं किसी नई जगह पे जाओ, नए फ्रेंड्स करने हैं, नए पड़ोसी होंगे, तो नए लोगों के साथ अपना तालमेल बिठाना, उनसे परिचय करना। तो बचपन मेरा इस चीज को लेकर बहुत इनसिक्योरिटी वाला रहा कि नई जगह में जाएंगे तो लोग अच्छे होंगे या नहीं होंगे, ये डर हमेशा बना रहता था। लेकिन उससे फिर जैसे बड़े होते गए, बहुत सारे लोगों से हम दोस्ती कर सकते हैं और दुनिया में कहीं भी जाओ लोग एक जैसे होते हैं। और फिर ये मेरा प्रांत है, ये मेरी भाषा है, हमारे घर में ऐसा होता है वाली भाषा कभी हमारे घर में नहीं रही, क्योंकि हर प्रदेश से चाहे वो खाने पीने की चीजें हो या वहाँ के त्योहार हो या वहाँ के जो भी लोकलाइज प्रैक्टिसेस होती है अलग अलग, वो सब देखने का मौका मिला। तो उससे ये हमारे वाली बात नहीं रही।
तो जब आप सोशल वर्क कॉलेज में पहुंची निर्मला निकेतन, वहां पर ये शायद विषय आया होगा आपके सामने कि दो पक्ष हैं हिंसा के विषय में। एक पक्ष कहता है कि जो पीड़ित लोग हैं उनकी हिंसा वाजिब है, जस्टिफाइड है, violence of the oppressed is justified. और दूसरा पक्ष यह है कि नहीं, अहिंसा के रास्ते से ही डीपर जस्टिस एंड डिग्निटी आती है। तो आपकी क्या इन्फ्लुएंसेस रही इस रिस्पेक्ट में, क्योंकि आप मोस्ट ऑप्रेस्ड के साथ काम करती हैं, सबसे पीड़ित वर्ग में आपने अपना पूरा योगदान दिया है और आपने हिंसा का रास्ता नहीं अपनाया, तो क्यों?
इससे जुड़ी हुई एक पहले का मैं थोड़ा सा एक किस्सा बताऊंगी, क्योंकि वो मेरा अनुभव रहा है जिससे एक बिल्कुल एक मोड़ मिल गया, मैं क्या करूंगी कॉलेज से निकलकर बाहर। जब हम पढ़ रहे थे तब धुले डिस्ट्रिक्ट में शिरपुर में दलितों को जिंदा जलाया गया था।
और उस जो अभी खैरलांजी की जैसे घटना है, वो वैसी ही घटना थी जिसने पूरे महाराष्ट्र को हिला दिया। तो हम पढ़ रहे थे इस कॉलेज में और हम सब, जो हमारा जो ग्रुप था, हम सब ने सोचा कि इसके खिलाफ कुछ करना चाहिए। और जहाँ जहाँ ऐसी मीटिंगें हो रही थी उसके खिलाफ हमने जाने की कोशिश की। और फिर महाराष्ट्र में एक दिन तय हुआ था जिसमें अलग अलग जगह पे अलग अलग संगठन इसका निषेध करेंगे और ये प्रोटेस्ट अलग अलग तरीके से हुआ। हमने तय किया कि इस प्रोटेस्ट में हम शामिल होंगे। मैं चली गई मेरी एक फ्रेंड के साथ, था तब का थाने डिस्ट्रिक्ट, उसमें जवाहर में जो कष्टकरी संगठन वहाँ काम करता है, उस संगठन के साथ हम इसका अनुभव लेने और इससे सीखने भी चले गए। तो जिस दिन ये होना था, सुबह 8 बजे हम पहुंचे, मेरी सहेली, मैं और वहाँ के एक्टिविस्ट शिराज। और कुछ लोग आना सिर्फ शुरुआत हो गई थी कि वो प्रोटेस्ट होने जा रहा था। जैसे ही हम पहुंचे, पुलिस इंस्पेक्टर और वहाँ व्हीकल खड़ा था, उन्होंने देखा कि हम आए आगे हैं वहाँ पर। उन्होंने आते ही शिराज को एक वो 37(1)(3) की नोटिस थमा दी कि अब यहाँ पे जमाव बंदी है, आप पाँच से ज़्यादा संख्या में यहाँ पे नहीं मौजूद हो सकते, तो ये पूरे डिस्ट्रिक्ट में लागू है और आप ये प्रोटेस्ट नहीं कर पाए। तो शिराज, क्यों हम तो बहुत ज़्यादा कानून तब नहीं जानते थे, लेकिन शिराज ने ये कहा कि अभी अभी आप नोटिस दे रहे हो, हमें थोड़ा मौका दीजिए, वक्त दीजिए कि हम प्लान कर पाए, लोग आना शुरू हो गए हैं, हमें बात करनी होगी हमारे साथियों से और हम डिसाइड करेंगे हम क्या करेंगे। तो तुरंत उन्होंने ये मौका हमें तो बिल्कुल नहीं दिया कि हम कुछ तय कर पाए। जितने पुलिस वहाँ पे थी, पुलिस ने हमें घेर लिया, हमको बोला गया कि आप व्हीकल में बैठिए और हमें पुलिस स्टेशन ले गए। और तब एक भी महिला पुलिस वहाँ पे नहीं थी। और वहाँ जाके हम थोड़ी देर बैठे, कुछ थोड़ी सी बातचीत हुई, लेकिन पुलिस इंस्पेक्टर ने इशारा किया और जो पुलिस वहाँ मौजूद थे उनको, और वो चले गए। और बाकी पुलिस ने भी आपस में कुछ इशारेबाजी हुई और उन्होंने सीधा हमको पीटना शुरू कर दिया। हम तीनों ही थे, तीनों महिला, और आधे घंटे से ज्यादा, क्योंकि उनका पूरा गुस्सा था कष्टकरी संगठन पर, और हम वहां पे नए पहुंचे थे, हमें तो पता ही नहीं चल रहा था कि हो क्या रहा है। लेकिन वहाँ तीनों की बहुत पिटाई हुई, उसमें सबसे ज्यादा पिटाई शिराज की हुई, क्योंकि उसको वो जानते थे। और हमें कस्टडी, क्यों ये पिटाई इसलिए उन्होंने शुरू की कि उन्होंने हमें सीधा कस्टडी में डालने की कोशिश की। और शिराज ने ये कहा कि आपने अरेस्ट नहीं किया है हमको, तो आप ऐसे नहीं डाल सकते हमें अंदर, आप जो भी रेगुलर लीगल प्रोसेस है वो करिए, और हमें अगर अरेस्ट करना है अरेस्ट कीजिए, लेकिन वो ड्यू लीगल प्रोसेस होनी चाहिए।
वो उन बात नहीं सुनी और पुलिस को इस तरह से ललकारना या पुलिस को चुनौती देना, हमेशा पुलिस एकदम होस्टाइल हो जाती है उससे, और तो वही हुआ। और उन्होंने बहुत पीटा हमको, फिर कस्टडी में डाल दिया। लेकिन ये पिटाई जब शुरू थी उसी के बीच एक महिला पुलिस को लाया गया और आते ही उसके हाथ में बेल्ट थमा दिया। तो ये पिटाई हो रही थी, उनके पास स्टिक्स थी, उनके बेल्ट्स थे, वो जूतों से मार रहे थे, बाल खींच रहे थे। और वो महिला के हाथ में जब वो थमाया गया, महिला को समझ में नहीं आया, वो महिला कांस्टेबल को, कि हो क्या रहा है। लेकिन क्योंकि सारे मेल पुलिस उसको उकसा रहे थे, उसने भी आते ही हमारी पिटाई शुरू कर दी। लेकिन ये पुलिस स्टेशन बाजार में है, बहुत सारे लोग, भीड़ सामने वहां पे आ गई। और फिर थोड़ी देर बाद एक सीनियर पुलिस अंदर आए और उन्होंने कहा कि इस तरह मतलब बहुत लोग देख रहे हैं बाहर आप, और वो मारपीट उन्होंने रोक दी। लेकिन उसके बाद हमको वहाँ पुलिस कस्टडी में ही डाला गया। बाद में वहाँ और एक्टिविस्ट को भी अरेस्ट करके लाया गया और हम सबको वहाँ कस्टडी में रखा गया। तब तक हमने कॉलेज में इतना पढ़ा था कि अरेस्ट के बाद 24 घंटों के अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करना चाहिए पुलिस ने, लेकिन 24 घंटों के बावजूद उसके बाद भी हमको कोर्ट में नहीं लाया गया। और शिराज को इतनी बुरी तरह पीटा गया था कि उसको बुखार चढ़ गया। मेडिकल हेल्प हमने मांगी, वो मेडिकल हेल्प नहीं मिली। और इसका प्रोटेस्ट करते हुए हमने पूरा उस दिन फास्ट किया, हम सारे लोग अनशन पे थे। और जब हमको 36 घंटे बाद कोर्ट में प्रोड्यूस किया गया, हमने ये मैजिस्ट्रेट को कहने की कोशिश की कि हमको हमारी पिटाई हुई है, लेकिन तब तक जो Marx थे बॉडी पर वो सारे Marx, वही उनकी चाल थी, स्ट्रेटेजी थी कि तब तक वो नहीं प्रोड्यूस करेंगे। और हमारे बॉडी पर कोई Marx नहीं थे, लेकिन बहुत दर्द था क्योंकि पिटाई बहुत हुई थी। लेकिन कोर्ट ने बिल्कुल इस पर विश्वास रखने से इनकार कर दिया कि हो ही नहीं सकता, आप दिखती है पढ़ी लिखी शहर से आई हुई और ऐसी 3 महिलाओं को इतनी ग्रामीण पुलिस मारेगी, इसमें हम भरोसा नहीं कर सकते। और ना मैजिस्ट्रेट ने हमारी बात सुनी। लेकिन ये प्रोड्यूस करने के ठीक थोड़ी देर पहले वो महिला पुलिस रोती हुई हमारे पास आ गई। उसने कहा कि उसकी ये क्या कहते हैं उसको, उसका हस्बैंड पुलिस सर्विस में था और वो जब ड्यूटी पर ऑन ड्यूटी था वो उसका निधन हुआ, तो इसलिए उसको ये क्या कहते हैं उसको, कोई टर्मिनोलॉजी है, हाँ, कंपैशनेट ग्राउंड्स पर उसको वो पोस्टिंग मिली थी।
वो कंपैशनेट ग्राउंड्स।
उसके 4 बच्चे थे। उसने कहा कि आप मेरा नाम लोगे कि ये मैंने पीटा है तो मेरी नौकरी चली जाएगी और मेरे 4 बच्चे हैं, मैं कैसे संभालूंगी उनको, तो मुझे बचाओ। तो संगठन के एक्टिविस्ट में कुछ बातचीत हुई और उन्होंने कहा कि देखते हैं इसको कैसे आगे ले आना है। लेकिन वो महिला पुलिस की बात भी सही थी और मैजिस्ट्रेट ने बिल्कुल सुनी नहीं ये बात। हमको उस दिन रिलीज किया गया।
को इससे अरेस्ट से। लेकिन जब हम लौटे घर तब ये सीख थी कि क्या हो रहा है आज़ादी के बाद। हम पढ़ रहे थे लेकिन इतना बुरा हाल हो सकता है ये कभी इसकी बात नहीं सुनी थी। आज़ादी के बाद भी ऐसा हो रहा है। और ये पहला ही ऐसा अनुभव था कि किस तरह से पुलिस इस आज़ाद देश में पेश आती है और जहाँ पर आप न्याय की हक की बात करते हो तो क्या होता है। इसका बहुत असर और बहुत ये ट्रॉमेटिक था पूरा इंसिडेंस, तो उसका असर काफी दिनों तक रहा। हम दो सहेलियां जो थे दोनों पर अलग अलग असर इसका हुआ। वो सीधे चली गई यानी नक्सलाइट ग्रुप्स की तरफ, क्योंकि उनका इन्फ्लुएंस उसके ऊपर आ गया। वो बाद में अब वो कहाँ है क्या है कुछ पता नहीं है। लेकिन मैं जब लौटी, मैं घर पे ये बात नहीं कर सकती थी क्योंकि ये बताना मुश्किल था कि ऐसा कुछ हुआ है। तो जब मैंने बहुत साल बाद किसी मैगजीन में इस पर लिखा तब घर में पता चला कि ऐसा कोई किस्सा हुआ था। लेकिन तब ये सोचा कि इसलिए अब लड़ना होगा कि अगर जहाँ कोई संगठन होने के बावजूद इस तरह का अगर अन्याय होता है, रिप्रेशन होता है, ऐसे ही रिमोट इलाके में जाकर और सबसे जो ऑप्रेस्ड सेक्शंस हैं उनके साथ काम करना होगा। तो मेरा ये जो डिसीजन पक्का हुआ वो उस अनुभव के बाद पक्का हुआ। लेकिन जैसी मेरी दोस्त चली गई एक अपना डिसीजन लेकर उस हिंसा के बाद, मेरा ठीक उल्टा हुआ। और मैंने ये सोचा कि हिंसा नहीं हो सकती, ये नहीं हो सकता है कि तब मैं मेरे ऊपर जो जिस तरह से मैं जो मैंने पढ़ा था या पिताजी के जो संस्कार थे उसका जो असर था वो ये था कि हाथ नहीं उठाना है। और ये इस तरह की हिंसा का अगर हम हिंसा से ही जवाब देंगे तो किस तरह का समाज हम चाहते हैं, कौन सा जो सपना हमारे सामने, उस सपने तक नहीं पहुंच पाएंगे। ये आज मैं जितना आर्टिकुलेट कर पाऊंगी उतना तब नहीं कर पा रही थी, लेकिन समझ तो ये थी कि हिंसा को हिंसा से जवाब नहीं देना। और फिर जब मैंने बाद में डिसीजन लिया कि Raigad District में ही हम काम शुरू करेंगे, तब ये भी जो हमने लिखा था तब का, ये हमारा कोई जो भी क्या हम करने वाले हैं, विजन क्या होगी हमारी, इसमें ये बात पक्की थी शुरू से आज तक कि हम हाथ नहीं उठाएंगे, हम हिंसा नहीं करेंगे। और अहिंसा, ये सारा जो मेरे बचपन से जो प्रभाव रहा है, Marx का भी हो, Gandhi जी का भी हो, शिवाजी महाराज की कहानियां सुनना मुझे बहुत पसंद था, वो भी हो, इन सबका एक मिला जुला सा असर रहा। और उसमें हमने जो डिसीजंस लिए और जो मैंने शुरू में लिखा है कि संगठन का विजन क्या होगा, उसमें हमने ये लिखा था कि एक ऐतिहासिक रूप से शोषण की समझ बनाना, इसकी समझदारी हमें मिलती है Marx से, लेकिन भारतीय मिट्टी में, यहाँ इस देश की मिट्टी में जो जो हुआ है उसमें कौन से हमारे प्रेरणा स्रोत हैं, उसमें शिवाजी महाराज है, उसमें शाहू महाराज है, महात्मा Phule बहुत है। यानी मैं प्रोफेशनल सोशल वर्क के कोर्स में भी ये कहा करती थी कि आप हमें सॉल एलिन्स्की सिख पढ़ाओगे और पाउलो फ्रेरे पढ़ाओगे, लेकिन महात्मा Phule नहीं पढ़ाते। तो महात्मा Phule और Ambedkar, इन दोनों का भी असर बहुत है। लेकिन काम क्या करना है, कैसे करना है, ये वो उसकी रणनीति क्या होगी, वो अहिंसा और सत्याग्रह से जुड़ी होगी। तो तब तक तो ये तब तक और आज भी खासकर महाराष्ट्र में ये अलग अलग विचारधाराएं जो है वो किले में बंद है। Phule Ambedkar है, मार्क्सवादी है और Gandhi विनोबा और लोहियावादी है। और हम पर मिला जुला इन सब का असर था। हमने ये सोचा कि किसी विचारधारा को ही अपना चश्मा, विचारधारा का चश्मा लगाकर असलियत को या वास्तव को नहीं देखना है। हम वास्तव को देखेंगे, उसका अर्थ लगाएंगे और जो भी वैचारिक हमारी पूंजी है उस पूंजी को अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके से इस्तेमाल करेंगे। और ये निर्णय लेने में बहुत मदद हमारी की जो हमारे साथ जुड़े हुए हमारे सलाहकार थे। उसमें अलग अलग विचारधारा के लोग थे, उसमें गांधीवादी भी थे, उसमें रॉयवादी भी थे, उसमें मार्क्सवादी भी थे, और इन सबकी एक राय उसमें बनी थी क्योंकि वो बहुत खुले, वो किसी पार्टी से नहीं जुड़े थे। उनकी विचारधारा जरूर किसी की मार्क्सवादी होगी, किसी की, लेकिन वो किसी संगठन या किसी पार्टी से नहीं जुड़े थे। तो उन सबकी एक राय इस पर थी। जब हम चर्चा करते थे कि कैसे हम आगे बढ़ेंगे, सबने ये कहा कि वो 90 का दौर था, हमारा काम शुरू हुआ 1990 में, और तब तक सोवियत का जो पूरा एक्सपेरिमेंट है वो कोलैप्स हो चुका था और दुनिया में बहुत बदलाव आ रहा था, वैश्वीकरण का पूरा माहौल था। तो इन सब ने हमें ये यानी सलाह दी कि आप किसी विचारधारा को अपना चश्मा मत बनाइए, दुनिया को देखिए, क्योंकि बहुत बदलाव हो रहा है, बहुत बदल चुकी है दुनिया। तो इस बदलती हुई दुनिया को देखने का जो जरिया है, जो चश्मा है, वो खुद बनाना होगा। जो है इतिहास से आई हुई अपनी ताकत है, अपनी विचारधाराएं हैं, उससे आप प्रकाश लो, यानी वो तो जरूर प्रकाश डालेगी आज के वास्तव पर। तो इसका अर्थ कैसे लगाना है वो आप तय करो। और मुझे लगता है कि वो बहुत इम्पोर्टेंट एडवाइस था, और जिसके सहारे हम आज भी वही हमारा डिसीजन है कि हम किसी एक विचारधारा के किले में नहीं जाएंगे, हम ढूंढेंगे अपना रास्ता।
बहुत खूब। तो उल्का, आपने जब शिवाजी महाराज का जिक्र किया तो एक प्रश्न मेरे मन में आया कि शिवाजी महाराज शौर्य और बहादुरी के प्रतीक हैं, तो इस बहादुरी और वीर रस को आप अहिंसा से कैसे जोड़ती हैं? क्योंकि ये बहुत एक इस प्रश्न की बहुत भूमिका है, हर समय होती है, आज के जमाने में और भी ज्यादा है।
बिल्कुल,
What is the dynamic between this valour, जिसे हम वीर रस कहते हैं,
यानी ये तो Gandhi जी ने भी कहा है कि, और उनकी हमेशा यानी जो भी एक्शन, जो भी लड़ाइयाँ उन्होंने या जो भी मूवमेंट उन्होंने चलाई, उसमें निडरता ये अहिंसा का एक पहलू है ही। तो शौर्य क्या होता है? शौर्य तो निडरता से जुड़ा हुआ है। शिवाजी का जो दौर था वो दौर अलग था, उसकी रिक्वायरमेंट्स अलग थी, और वहां पे हथियार के साथ लड़ना ये अनिवार्य था, और तब जीतना, जीत पाना या किसी को हराना, उसके मायने अलग थे। डेमोक्रेसी में उसके मायने अलग है, और आज हथियार से लड़ाई नहीं लड़ी जाएगी, और सही अहिंसा तभी आएगी जब आप निडर बनोगे। तो ये तो Gandhi जी ने खुद अपनी सारी सत्याग्रह से, अपनी सारी जो भी इनिशिएटिव्स उन्होंने किए और खड़े किए, उन सारे प्रयोगों से ये साबित किए होता है। और मैं समझ पाई हूँ उससे कि निडर, ये अहिंसा, ये डरपोकों की अहिंसा नहीं थी, वो निडर लोगों की अहिंसा थी। तो शौर्य को समझना है, वीरता को समझना है, तो निडर होना बहुत जरूरी है। और किसी सत्ताधीश के सामने आप निडरता से खड़े रहते हो, हम नहीं डरेंगे, वो उनको डरा, सबसे ज्यादा डराने वाली बात होती है। लोग नहीं डरेंगे, ये बात ये इस बात से वो बहुत डरते हैं। तो ये निडरता होना, ये अहिंसा का पहला, यानी अहिंसा की जो भी राह है, जो भी रास्ता है, उस रास्ते पर निडरता का बहुत बहुत उसकी अहमियत है।
पर ग्राउंड पे जब आप लड़ रहे होते हैं तो इस निडरता को कैसे कायम किया जाता है? अहिंसा में निडरता बहुत बड़ी भूमिका रखती है, पर उसके साथ अनुशासन भी, अनुशासन के बगैर भी अहिंसा नहीं होती। तो इन दोनों चीजों का कैसे आप मिलाव करते हैं अपने संगठन में?
क्योंकि लोग आपके साथी तो होंगे जिनको लगता होगा कि ऐसे मोड़ आते होंगे जिनमें क्रोध और हिंसा की भूमिका दिखती होगी।
अहिंसा का दूसरा पहलू है दूसरों का दर्द जानना भी। तो जैसे निडरता उसका एक पहलू है, उसका दूसरा पहलू है कि जो Gandhi जी ने कह रखा है कि एक हृदय ने दूसरे हृदय का दर्द जानना, ये भी एक अहिंसा और अहिंसात्मक विचारों का की बुनियाद बनाता है। तो वो समझना और दूसरों के लिए प्यार होना, सृष्टि के लिए, प्रकृति के लिए प्यार होना, इंसानों प्रति प्यार होना, ये भी अहिंसा का एक पहलू है। तो वो और मुझे लगता है कि आदिवासी समाज में जिस तरह की सामूहिकता है, जिस तरह से सृष्टि से, प्रकृति से प्यार है, ये पहले से कुछ एक नींव बनाता है। और जो जिस नींव पर संगठन खड़ा हुआ, शुरू में जब हम वहां गए थे लोग बहुत डरते थे खाकी वर्दी वालों से, वो चाहे फॉरेस्टर हो, पुलिस हो, और दूर से भी, यानी बहुत सारे ज्यादा ट्राइबल हैमलेट्स ऊंचाई पर है, पहाड़ों पर है, और वहां से नीचे से कोई आता हुआ खाकी वर्दी वाला दिखे तो वो वहीं दूर से भाग जाते थे। मीटिंग में भी अगर हम बैठे हैं और पता चलता है कि कोई आ रहा है तो वो भाग जाते थे। तो वो डर बहुत था। और Katkari समाज के साथ हमारा वहाँ ज्यादा काम है। Katkari प्रिमिटिव ट्राइब है, यानी बाकी जो आदिवासी समुदाय है, वारली हो, भिल हो, महादेव कोली हो, गोंड हो, इन सबकी अपनी अपनी एक इतिहास रही है लड़ाई की। और हम ये समझ रहे थे कि जब संगठन बनाना है तब उस समुदाय के इतिहास को भी समझना होगा, क्योंकि इतिहास से बहुत लोग प्रेरणा लेते हैं। और संगठन होता भी क्या है, संगठन की परिभाषा भी हमने तब से ये बनाई थी कि एक पीढ़ी ने दूसरी पीढ़ी को अपनी लड़ाई की, अपनी आत्मसम्मान के लिए लड़ाई की स्मृति हैंडओवर करना, पास करना, ये संगठन, वो संगठन की प्रक्रिया ऐसे निरंतर चलनी होगी। तो वो आत्मसम्मान जिनका कुचला गया है सालों से, और Katkari आदिवासी तो बहुत ही ज्यादा शोषित है, ना उनके पास कोई जमीन है, ना एसेट्स है, और लगातार वो माइग्रेट करते हैं, सीजनल माइग्रेशन होता है। तो हमारे सामने ये चुनौती थी शुरू के दौर में कि कैसे आत्मविश्वास और आत्मसम्मान इस पूरी समुदाय का हम बढ़ाएं। और ये जो डर से भागना है, और बहुत पिटाई होती थी, मालिक आके पिटता था, कॉन्ट्रैक्टर पिटता, तो पिटाई सहना ये आम बात हो गई थी, उसको ना कहना चाहिए ये बिल्कुल नहीं था। जब हम बातचीत करते थे कि क्या सवाल है, मुद्दे क्या है लोगों के, तो लाइट नहीं है, बिजली नहीं है, रास्ता नहीं है, पानी नहीं है, तो सरकारी योजना जो नहीं है मिली है उनको, वो ही सिर्फ उनके मुद्दे होते थे। लेकिन हमारी पिटाई होती है, हमारी मजदूरी नहीं मिलती, हमारी महिलाओं पर अत्याचार होता है, ये सारे सवाल सवाल के रूप में कभी आते नहीं थे, क्योंकि उस तरह का ये जिंदगी ही बन गई थी। उसकी कोई शिकायत करनी होती है और उसकी शिकायत हम कर सकते हैं, ये भी एहसास नहीं था। तो ये इस माहौल में फिर हमने जब सोचा कि हम जाएंगे, शुरू के दौर में हमने सोचा कि मुद्दा ये हो सकता है कि मजदूरी बढ़ाने का, क्योंकि खेतों में मजदूरी करते थे और न्यूनतम वेतन भी उनको नहीं मिलता था। तो न्यूनतम वेतन की लड़ाई हमारी सबसे पहली, हमने सोचा कि वो सही मुद्दा होगा। और हमने बहुत तैयारी की, जगह जगह गए, लोगों से बातचीत हुई, मीटिंगें हुई कि हम इस पर कुछ करेंगे। फिर एक कन्वेंशन प्लान किया गया तालुका हेडक्वार्टर में, जहाँ तहसीलदार को बुलाया गया, मिनिमम वेज इंस्पेक्टर को हमने बुलाया और कहा कि हम मिनिमम वेज पर, खेत मजदूरों के मिनिमम वेज पर एक करेंगे मीटिंग, बड़ी मीटिंग। और जिस दिन ये होना था, सुबह से हम राह देख रहे थे लोग आएंगे, तहसीलदार आ गए, मिनिमम वेज इंस्पेक्टर आ गए, लेकिन 4-5 लोग सिर्फ वहां पहुंचे और वो खुद मजदूरी करने वाले नहीं थे, ऐसे पहुंचे, कोई नहीं आया उस कन्वेंशन। हम बहुत फ्रस्ट्रेट हो गए कि ऐसे कैसे हो सकता है, ये क्या हुआ कि लोग क्यों नहीं साथ दे रहे। और जो लोग जो किसान हैं या बड़े किसान हैं वहां के, वो हमारा बहुत मजाक उड़ा रहे थे, आते जाते टॉन्टिंग करते कि देखिए ये मजदूरी बढ़ाने चले थे, अब ले जाओ इनको, कहीं ले जाओ, बॉम्बे ले जाओ, पूना ले जाओ, आपको बढ़ाना है ना इनका न्यूनतम वेज, तो आप उनको वहीं ले जाओ। और फिर हमने और जानने की जब कोशिश की, हमें समझ में आया कि ये सारे भूमिहीन मजदूर हैं, उनकी सारी जिंदगी निर्भर है वहाँ के जो मेन स्ट्रीम विलेजेस है और वहाँ के जो अपर कास्ट किसान है या इन सब पर उनकी जिंदगी निर्भर है, क्योंकि उनके हैमलेट के तरफ जो वाड़ी है, उनकी आदिवासी वाड़ी, उस तरफ आने के रास्ते भी गांव से आते हैं, उन्हीं खेतों से आते हैं जो ये वहाँ के बड़े किसानों के खेत हैं। अगर घर में कोई बीमार पड़ता है तो उसी गांव में जाकर हाथ फैलाना पड़ता है कि घर में बीमार है, पैसा दीजिए, या पुलिस आके पकड़ के ले जाएगी या फॉरेस्टर कुछ केस डाल देंगे, तो किसी और के पैर पकड़ने पड़ते हैं कि भाई हमें जमानत दिला दो। तो ये मजदूरी करनी है तो भी उनके पास ही जाना है। तो ये सारा समझ में आया हमको कि उनकी जिंदगी की सीख ये है कि वो पेड़ की जिस शाखा पर खड़े हैं उसमें कुल्हाड़ी नहीं मारा करते। तो जिनकी कोई आत्मसम्मान की इतिहास नहीं, लड़ाई की इतिहास नहीं है, संघर्ष की कोई इतिहास नहीं है, वो पहले ही कदम पर इतना बड़ा पंगा वहां के मेन स्ट्रीम विलेज से ले ले, ये संभव नहीं था। तो फिर हमने दूसरा और कुछ खोजने की कोशिश की और उससे पता समझ में आया कि जंगल से उनकी बहुत जिंदगी जुड़ी है और जंगलों में वो जो खेती करते हैं, जो पहाड़ों पर या स्लोप्स पर, पहाड़ी स्लोप्स पर करते हैं, वहाँ लोकल लैंग्वेज में उसको वर्कर्स जमीन कहते हैं। वो जमीन उसकी बातचीत उन्होंने शुरू की कि दड़ी जमीन के नाम से उनके पास जमीन है, लेकिन उस पर अधिकार नहीं मिला। तो ये जमीन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ही बहुत जगह जगह पे आदिवासी जहाँ जंगल में थे उनको सेटल करने के लिए प्लॉट्स दिए गए थे। तो ये दड़ी जमीन उनको सेटल करने के लिए दी गई फॉरेस्ट बॉर्डर्स पर। तो ये एक उनके पास गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है उस प्लाट का, तो ये इंक्रोचमेंट नहीं थी, ये दड़ी लैंड दिया गया था। और 1971 में आज़ादी के बाद महाराष्ट्र गवर्नमेंट में इस पर रेजोल्यूशन पास किया था कि ये दड़ी लैंड जो जमीन जोत रहे हैं, जो कल्टीवेट कर रहे हैं, उनको उसके राइट्स मिलने चाहिए। तो ये 71 का रेजोल्यूशन था। हमने 90 में काम शुरुआत की थी और लगभग 91 शुरू हो गया था। 20 साल बाद भी उसका अमल नहीं हुआ। तो मैंने सोचा ये सही मुद्दा है, क्योंकि यहाँ सरकार से कुछ कहना है और सरकार अगर लड़ना भी है तो सरकार के खिलाफ लड़ना है। तो सरकार तुरंत आके कल से अपनी जिंदगी बंद कर दे या पेट पर पाव डाले, इस तरह का नहीं लेगी, क्योंकि संविधान से सरकार बंधी है और हम ये मुद्दा लेकर लड़ेंगे। वहां शुरू में कुछ नारे दिए कि दड़ी जमीन आमच्या हक्काची, नाही कुणाच्या बापाची। तब तक नारेबाजी ये भी उनके अनुभव में नहीं था। और ये नारा आया कि फॉरेस्टर आमचा मालक नाही, फॉरेस्टर आमचा नौकर है, सरकार आमचा मालक नहीं, सरकार आमचा नौकर है। और जंगल में इतना मजा आता था, ऐसे नारे देते हम चलते थे कि पूरी गूंजती थी आवाज। और वहां बहुत ताकत के साथ लोग कहते थे कि हाँ पुलिस हमारी मालिक नहीं, नौकर है। पहली रैली तय हुई कि हम फॉरेस्ट ऑफिस पर जाएंगे और इसकी मांग रखेंगे कि हमारी दड़ी लैंड हमारी होनी है और ये दे दो। तो वो रैली में हम जब चले, साथ में पुलिस चल रही थी और जिस पुलिस को देख कर, दूर से ही देखकर भाग जाते थे, वो पुलिस साथ में चल रही है और लोग नारा दे रहे कि पुलिस हमारी मालिक नहीं, नौकर है। तो वो एक बहुत ताकत देने वाली बात। तो निडरता ऐसे बनती गई। फिर जहां जहां हम दड़ी लैंड देखने जाते थे जमीन को, लोग कहते थे कि यहाँ तो लोग, बाकी लोग घुस गए हैं, यानी यहाँ जो गैर आदिवासी लोग हैं उन्होंने कब्जा कर लिया। तो उस कब्जे को अगर हटाना है तो हम वहां जाके कहते थे कि कैसे आपको पता चला कि इन्होंने कब्जा किया। तो जो सरकारी निशानी थी जमीन की वो उन्होंने हटाई थी, जो गैर आदिवासी थे उन्होंने हटाई। तो हमने पूछा लोगों को कि क्या हम जहाँ ओरिजिनली थी वो निशानी वहां पे रखे? ने कहा रख सकते हैं क्या, ऐसे हटा के रखे? तो हमने कहा वो तो हम करेक्ट कर रहे हैं, ये तो करेक्शन है। तो वो एक कार्यक्रम बन गया कि जहाँ कब्जा, गैर कानूनी कब्जा कर लिया है अन्य समूहों ने और आदिवासी की जमीन छीनने की कोशिश की है, वहां पे ओरिजिनल जहाँ था वहां पे निशानी लगानी है।
और वहां निशानी हम लगाते थे सामूहिकता से सब जाके, और एक खत लिखते थे संगठन के लेटर हेड पर, जिन्होंने गैरकानूनी कब्जा किया है उनको, कि अब तक आपने ये गैरकानूनी कब्जा रखा, अब नहीं रख पाएंगे, और ये आदिवासी की जमीन है। तब तक एट्रोसिटी एक्ट भी था, और ये एट्रोसिटी है बेदखल करना किसी आदिवासी को अपनी जमीन से, तो आप ये दुरुस्त कर लीजिए ये बात, नहीं तो हमको कानूनी राह अपनानी पड़ेगी। और बहुत सारी जगह पे ऐसे होने लगा कि उस एक कागज से डर कर, वो जो कागज हम दे रहे थे उससे डर कर लोग आने लगे जो गैर आदिवासी थे, कि हाँ ये हमारी, हमने ले लिया था लेकिन हम लौटाएंगे, और उन्होंने वो छोड़ दिया। अब ये बहुत ताकत देने वाली बात थी कि अरे एक कागज में अपनी इतनी ताकत होती है कि हम ये कहेंगे कि आप लौटा दो, और उन्होंने लौटा दिया। तो क्योंकि संगठन का भी नाम यानी लेटर हेड पर वो जाता था, लेकिन वो लेटर हेड तो अगर उसमें ताकत नहीं होती तो वो एक कागज का टुकड़ा था, लेकिन क्योंकि जिस तरह की सामूहिकता उसमें आ रही थी, लोग अपनी निर्धार के साथ वो कह रहे थे बात। और जो हमारी पहली रैली डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे हुई, रायगढ़ में अलीबाग हमारा डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, वो बहुत दूर था, वहां तक जाने के लिए पैसे नहीं थे, और इतने सारे लोग रैली में जाएंगे तो जाएंगे कैसे, तो बहुत कुछ जुगाड़ करके हमको अलीबाग जाना था। जहां तक ट्रेन जाती है वहां हम ट्रेन से जिंदाबाद टिकट, हम कहते हैं कि जिंदाबाद टिकट के साथ हम पहुंचे पेंड तक, और पेंड से अलीबाग है 30 किलोमीटर, 30 किलोमीटर पैदल जाना था, क्योंकि बस या कोई व्हीकल करना संभव ही नहीं था, उतने पैसे ना संगठन के पास थे, लोगों के पास बिल्कुल पैसे नहीं। तो 30 किलोमीटर की एक लंबी रैली, और तब सारे रायगढ़ के जो बाकी संगठन थे, हम सबने हाथ मिला लिए और एक साथ वो एक बड़ी रैली हुई जिसमें हम पैदल 30 किलोमीटर चलकर अलीबाग गए। और एकदम धुआंधार बारिश वाला दिन था वो। उस बारिश में पैदल चलते हुए इतने हजारों लोग, और वो पूरा घाट एरिया है। आप अगर पहले यानी जो जहां से रैली शुरू हुई वहां से पीछे देखेंगे तो पीछे जो आखिरी मोड़ था वहां तक नजर भी नहीं पहुंचेगी, इतनी लंबी रैली वो थी। तो एक लॉन्ग मार्च निकला था और वो घाट से इतना सुंदर, यानी जो लोग उसमें शामिल थे उनके लिए वो लाइफ टाइम मेमोरी बन गई। हम सब लोग अलीबाग पहुंच गए और पुलिस ने वहां पे बहुत बड़ी संख्या में मौजूद थे, और तभी गणेशोत्सव खत्म हुआ था और पुलिस बहुत टेंशन में थी क्योंकि उनके लिए गणेशोत्सव की ड्यूटी बहुत भारी होती है, उसके तुरंत बाद ये रैली थी। तो पुलिस हाथ जोड़ते हुए सामने आ गई कि इतनी बड़ी आदिवासी की रैली कभी हुई नहीं है इस जिले में और इतने लोग आए हैं और अलीबाग एक छोटी सी जगह, वहां हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, हाथ जोड़ते हुए आए कि हमें संभालो।
हमारा पुलिस फोर्स कम है, आप बहुत ज्यादा संख्या में हो। और लोगों को ये बहुत अच्छी बात लगी कि पुलिस हाथ जोड़ दिए, DYSP और SP कह रहे हैं कि हमको संभालो भाई। तो ताकत का एहसास क्या होता है वो समझ में आया। और वहां जाते ही जैसे सत्याग्रह हमने कोशिश किया था कि हमको जहां रोका जाएगा वहां से हम आगे जाएंगे, हमारी ये पूरी न्यायपूर्ण मांग है कि सरकार ने पहले ही डिसीजन ले लिया, उसके सिर्फ अमल की बात है, वो अमल भी सरकार नहीं करे, तो वो अमल हो। इस बात को लेकर सत्याग्रह हुआ, जहाँ पे बैरिकेड्स लगाए थे पुलिस ने, हमने कहा कि हम बैरिकेड्स से आगे चलेंगे। और जैसे ही हमने आगे चलना शुरू कर दिया, पुलिस ने घोषित कर दिया कि आपको सबको अरेस्ट कर दिया गया है, जहाँ पे हो वहीं पे ठहरे। और धुआंधार बारिश थी, कीचड़ था नीचे, तो हमारे जो बुजुर्ग साथी थे मुस्कुटे बहू, उन्होंने वहां से अनाउंस किया कि हम यहाँ कीचड़ में नहीं बैठेंगे, हमने एक महीना पहले से नोटिस दे रखी है पुलिस डिपार्टमेंट को कि हम ये सत्याग्रह करेंगे, तो आपकी तैयारी होनी चाहिए थी अब तक कि इतने लोगों के साथ आप क्या करोगे, तो यहाँ पे हम कीचड़ में नहीं बैठेंगे, आप हमें अरेस्ट करो, जेल ले जाइए, किसी सुखी जगह में ले जाइए, लेकिन हम इतना दूर 30 किलोमीटर पैदल चल के आए हैं, हम नहीं बैठेंगे, हम चलते रहेंगे, फिर आपकी बैरिकेड्स आपको हटानी होगी। तो वहाँ जो SP थे वो अच्छे पुलिस ऑफिसर थे, यानी वो उस पूरी रैली से ही जो ब्यूरोक्रेट्स भी थे उन सब ने ये देखा कि पहली बार इतनी शांति से, डिसिप्लिन से 30 किलोमीटर चलती हुई रैली पहुंचती है अलीबाग। अब कोई हिंसा की बात नहीं है, कोई नारेबाजी बिल्कुल थी, लेकिन किसी के हाथ में कुछ नहीं है और अहिंसा से हो रहा है। पुलिस ऑफिसर भी बहुत इम्प्रेस थे और उन्होंने तुरंत ऑर्डर्स दी कि सुखी जगह शोधिए, और जो पुलिस गोडाउन्स थी वगैरह खाली कर दिया गया और हजारों लोगों को वहां जाके बिठाया। तो ये सारा जो पूरा मिला जुला के पूरा किस्सा था वो बहुत ताकत देने वाला रहा। और शाम हो गई तो पुलिस ने अनाउंस कर दिया कि हमने आपको रिलीज कर दिया। हमने कहा हम जाएंगे कहाँ, अब तो गाड़ियां नहीं है, बसेस नहीं है, इतने लोग अब पैदल नहीं लौट सकते, आज की रात तो हम अलीबाग में ही ठहरेंगे। पुलिस बहुत टेंशन में आ गई कि हजारों लोग इतनी छोटी जगह में, पुलिस फोर्स कम होते हुए अगर रहेगी तो। उन्होंने कहा नहीं आप हमें कोऑपरेट कीजिए। हमने कहा कि आप व्यवस्था कीजिए बसेस की, लोग लौटेंगे अगर लौटना, लेकिन लौटने की व्यवस्था कीजिए, अब पैदल फिर से वापस जाने की ताकत नहीं है। तो एक तो आपने अरेस्ट किया है तो खाने की का प्रबंध यहाँ कीजिए और लौटने की व्यवस्था कीजिए, तो ही हम लौटेंगे। और पुलिस ने खाने का भी वहां प्रबंध किया और पूरी लौटने की व्यवस्था, ST buses, trucks, जो भी व्हीकल्स मिले। तो ये पूरा जो अनुभव था बहुत ताकत वाला। उसके बाद बहुत सारे ऐसे संघर्ष, लड़ाइयाँ रही जिसमें ये ताकत बढ़ती गई, ये साहस भी बढ़ता गया। और ये एक दो का साहस नहीं था, ये कम्युनिटी का, एक पूरे समुदाय का साहस बढ़ाने वाली बात थी। और फिर पूरे एरिया में ये फैल गया कि अब संगठन यहाँ पर है, अब हम नहीं सहेंगे अन्याय अत्याचार। तो उसके भी फिर नारे आ गए कि सोसणार नाही आम्ही अत्याचार, आम्ही लढायला आहोत तैयार। लेकिन इसी के साथ जुड़ा हुआ दूसरा नारा था कि हमला चाहे जितना होगा, हाथ हमारा नहीं उठेगा। तो आज तक एक भी एपिसोड या एक भी ऐसा समय नहीं है या आंदोलन नहीं है जिसमें संगठन के किसी आंदोलन में हिंसा हुई हो, चाहे वो बड़े कॉर्पोरेट्स के खिलाफ हो। यानी शुरुआत के दौर में ये सारा फ्यूडल मामला था जिसके खिलाफ हमको आवाज उठानी पड़ी, लेकिन बाद में ये सारे वैश्वीकरण के दौर में कॉर्पोरेट्स का सामना करना, बड़े बड़े कंपनियों ने आके जो जमीन हथियाने की कोशिश की उसके खिलाफ, लेकिन इन सारी लड़ाइयों में कहीं भी एक भी पत्थर नहीं फेंका गया, कहीं पे लाठी नहीं उठाई गई। रिलायंस जैसे बड़े कॉर्पोरेट के सामने जब स्पेशल इकोनॉमिक जोन के लिए वो जमीन ले रहे थे, तब जो किसानों की बड़ी लंबी लड़ाई हुई, उसमें जो कम्युनिटी जिनकी जमीन ली जा रही थी वो आगरी है, वो आदिवासी नहीं है, वो किसान है। और आगरी बहुत मिलिटेंट कम्युनिटी है, बहुत लड़ाकू कम्युनिटी है, उनका एक इतिहास भी रहा है। लेकिन उस लड़ाई में भी एक भी बार पत्थर नहीं फेंका गया और इतनी मिलिटेंट कम्युनिटी ने भी पूरी अहिंसा के साथ रिलायंस जैसे कॉर्पोरेट का सामना किया।
Ulka ये कौन से साल की बात थी, ये जो 30 किलोमीटर वाला मार्च हुआ, कौन सा साल था वो?
6 सितंबर 1990 जंगल पर हक के लिए संघर्ष चलता रहा। जैसे हम रायगढ़ के संगठन साथ में आए, पूरे कोंकण के जो आदिवासी इलाके के संगठन साथ में आए, ShoshitJanAndolan के नाम से एक पहले से ही एक मोर्चा बना हुआ था जिसमें हम शामिल हो गए। फिर सिर्फ कोंकण का नहीं, महाराष्ट्र के बहुत सारे संगठन साथ में आए आदिवासी इलाके में। देश में ऐसा एक बड़ा मोर्चा बना और ये लंबी लड़ाई चली। और 2006 में केंद्र सरकार को, सेंट्रल गवर्नमेंट को ये कानून करना पड़ा जो फॉरेस्ट राइट एक्ट के नाम से अब आज जाना जाता है। तो ये लड़ाई फिर लंबी चली, 16 साल तक वो लड़ाई चली और उसके बाद ये 2006 का कानून आया। तो वो तो था, लेकिन उसके बाद एनरॉन की लड़ाई भी थी जिसमें हम शामिल हो गए। और पूरे फिर वैश्वीकरण के दौर में जिंदल के खिलाफ रायगढ़ में बड़ी लड़ाई चली, जहां उन्होंने आदिवासी की जमीन ले ली थी।
लोकल लेवल पे कई लड़ाइयां जीती गई हैं, लेकिन जो व्यापक ढांचा है वो आपको लगता है कि ज्यादा हिंसक हो रहा है, और अगर हो रहा है तो उसमें आप अपना हौसला कैसे बांधे रखती हैं? ये जिंदल की कहानी उसी संदर्भ में बताइए।
हाँ, हिंसक, हाँ नहीं, हिंसक तो बहुत हो रही है, यानी स्ट्रक्चरल वायलेंस तो है ही, और स्टेट भी ज्यादा रिप्रेसिव और हिंसक हो रही है। और स्टेट की ताकत जहाँ से आती है, जिन आर्थिक ताकतों के सहारे स्टेट की ताकत बनती है, वो भी जो आर्थिक ताकतें हैं वो भी बहुत हिंसक हो रही है। जो कॉर्पोरेट्स है और उसी स्टेट यानी जो नक्सस बना है, ये पूरे पूंजीवादी ताकतें और सरकार की, लेकिन उसकी प्रैक्टिकल जो इम्प्लीकेशंस है वो यानी जिनको अहिंसा पूरे विचारों के साथ जिनके दिमाग में नहीं है, उनके लिए प्रैक्टिकली ये बात है कि आप अगर पत्थर उठाओगे तो उनके पास गन है, वो आपको बंदूक से मारेंगे। आप जो भी हथियार, क्योंकि स्टेट के पास ज्यादा हथियार है। लेकिन अहिंसा की जिन्होंने विचारों से अहिंसा को चुना है, उनके लिए ये सिर्फ प्रैक्टिकलिटी या प्रैग्मेटिक बात नहीं है, वो तो एक जिंदगी की समझ की बात है, जिंदगी के समझदारी की बात है और संस्कृति की समझदारी की भी बात है। तो वो लेकर जब चलना है तो उसी से हौसला आता है, क्योंकि ये कोई संस्कृति की राह कोई इतनी छोटी राह नहीं है। हम मुड़ के देखेंगे तो हौसला देने वाली इतनी सारी चीजें अपने इतिहास में है, अपनी परंपराओं में है, संत परंपरा में है, और ये सब ताकत देने वाली बात तो है ही बिल्कुल। लेकिन लोग सबसे ज्यादा ताकत देते, क्योंकि इसकी जिम्मेदारी होना और जिम्मेदारी का एहसास होना कि आप कौन से समुदायों की लड़ाई को आगे ले जा रहे हो और उस समुदाय पर उसका असर क्या होगा, उसकी जिम्मेदारी का एहसास, और जिस तरह से प्यार इस पूरी लड़ाई में समुदाय, और मैं खास करके ये आदिवासी समुदाय के बारे में कहूंगी कि बहुत प्यार करते हैं, ये प्यार बाकी समाज में टूट चुका है। उसके जो एक परंपरागत उसके ढांचे यानी जो स्ट्रक्चर्स बने थे वो टूट चुके हैं इस पूरी आधुनिक संस्कृति में, लेकिन आदिवासी समुदाय में वो बहुत है और वो बहुत ताकत देते हैं। तो मेरी तो ताकत एक तो इतिहास से आती है, परंपरा से आती है, सिर्फ मेरी नहीं, मैं जो भी हम सब साथ में हैं संगठन में, उन सब की ताकत एक अपनी इस पूरी परंपराओं की समझदारी से और पढ़ाई से आती है, लेकिन लोगों की अपनी जो ताकत है, अपनी जो जिंदगी की सीख है, उससे आती है और उससे हौसला बनता है। अभी अभी कुछ दिनों पहले एक युवा साथी हमारे ये कह रहे थे कि मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड हूँ, बहुत निराश हूँ। ये लॉकडाउन के दौरान तो बहुत सारे ऐसे युवा कार्यकर्ताओं को लगता है कि कुछ हो नहीं रहा है और सब जगह से ये आक्रमण महसूस किया जा रहा है वगैरह वगैरह। तो उससे मैं यही कह रही थी कि बहुत थ्योरी और कॉन्सेप्ट्स और ये पढ़ना और डॉक्यूमेंट्स और कानून, इसमें मत उलझना, लोगों के पास जाओ, लोग उससे बहुत ताकत मिलती, क्योंकि जिंदगी और किसानों की जिंदगी भी बहुत, यानी अभी जो साइक्लोन हुआ है हमारे यहाँ, उस साइक्लोन में एक आदिवासी किसान के उनका दड़ी प्लॉट उनको मिला है इस लड़ाई में, उसमें उन्होंने जो भी पेड़ लगाए थे आम के वगैरह वो सब गिर गए। और हम उनसे बात कर रहे थे तो उसने कहा मेरे सब पेड़ गिर गए, लेकिन फिर मैंने क्या किया कि बहुत गुस्सा आया मुझे, तो मैंने कोने कोने में जाकर कल्टीवेट कर लिया फिर से, और ये अब आएगा, फिर से आएगा। तो वो जो एक ताकत, ये वो निराश नहीं था। उसने कहा कि प्रकृति ने ये खेल खेला ना, मेरा पूरा उजड़ गया, मैं फिर से लगाऊंगा, ये फिर से आएगा। तो ये जो बात है, मुझे लगता है कि बहुत ताकत देने वाली बात है, बहुत सीख देने वाली बात। तो ये एक तो लोगों से सीखने की बात है। दूसरा, ये जो जिंदल का किस्सा मैं बता रही थी, उसमें ये जिंदल ने पूरी एक हैमलेट की जमीन पर कब्जा कर लिया, और उनका जो उनके जो घर है, पूरा गांव, आदिवासी गांव है, उसको इस जिंदल की ने घेर लिया है, यानी सारा कंपाउंड वॉल था। और दूर से हम देखा करते थे कि ये हैमलेट अंदर पूरा उसको फंसा दिया है, अंदर आने जाने के रास्ते बंद। हमने बहुत मैसेजेस भेजे उस गांव में कि क्या मसला है, थोड़ा हम जानना चाहते हैं। धीरे धीरे लोग सामने आने लगे और फिर समझ में आया कि उनका तो 7-12 यानी लैंड रिकॉर्ड्स आदिवासियों के थे, उसके बावजूद उस जमीन पर कब्जा कर लिया था उस कंपनी ने। तो हमने सोचा कि हम जाके, क्योंकि 712 एक्सट्रैक्ट जो लैंड रिकॉर्ड है अगर आदिवासी के नाम पे है, हम जाके फिर से कब्जा करेंगे, जो जमीन छीन ली है उस जमीन पर जाके फिर से कब्जा करेंगे। और हमने बहुत कुछ तैयारी के लिए लिखा, महसूल यानी रेवेन्यू डिपार्टमेंट को, कलेक्टर को, वहाँ के सारे लोकल ऑफिसर्स को, कुछ जवाब नहीं मिला। कंपनी को भी लिखा कि आपने जबरदस्ती और गैर कानूनी तरीके से जमीन हथियाई है, कुछ जवाब नहीं था। फिर हमने सत्याग्रह घोषित कर दिया कि हमारी जमीन है, लैंड रिकॉर्ड हमारे नाम पे, हम जाके कब्जा करेंगे। जैसे ही सत्याग्रह घोषित हुआ, दो दिन पहले से हम उस गांव में रहने ही गए थे, क्योंकि हमें पता था कि कंपनी ने घेर लिया है उस गांव को, तो हमें अंदर जाने का भी मौका नहीं मिलेगा। एक दिन पहले बहुत सारी गाड़ियां आ गई, उसमें रेवेन्यू ऑफिसर्स, अलग अलग तहसीलदार, एसडीओ, पुलिस ऑफिसर भी, सब लोग आ गए और सब लोगों ने मिलके हमें घेरा और कहा कि ये कैसे आप कर सकते हैं, ये जमीन तो जिंदल ले रही है, उनकी तो टेक्निकल प्रोसेस चल रही है कि वो सरकार से परमिशन मांग रहे हैं उस जमीन को खरीदने के लिए, और ये जब परमिशन मिलेगी वो जमीन ले लेंगे और तब इनको पैसा दिया जाएगा। मैंने कहा लेकिन पूछा किसने है आपको पैसे के लिए? जब लोग जमीन देना नहीं चाहते तो क्यों जमीन खरीदेगी जिंदल? लोगों ने बताना शुरू किया कि मेरी जमीन फलानी जगह थी, यहाँ पे थी, और एक ऐसे ही जमीन पर जाके हमने कब्जा कर लिया। वहां जाके बैठे, वहां गाने चलने लगे, वहां सब मीटिंग हुई, आसपास के गांव के लोग आए थे, बच्चे बात कर रहे थे, औरतें बात कर रही थी, तो दिन भर ये चलता रहा। और 3:30-4 बजे वो जो पुलिस ऑफिसर पास में खड़ा था उसने मुझे बोला, ताई आप जरा साइड में आइए। मैंने कहा क्या बात है? तो बोला कि आप अकोला में क्यों नहीं काम करते? अकोला में क्या चीज है? बोला नहीं, मैं अकोला से हूँ और मैं खुद आदिवासी हूँ, और मैं आज इन सारी महिलाओं की और बच्चों की बात सुन रहा हूँ और उससे मेरी बचपन की याद ताज़ा हो रही है। और मेरी नानी, मेरी दादी मुझे बताया करती थी कि हमारी जमीन कैसे कब्जा, यानी जबरदस्ती लोगों ने छीन ली, उस पर कैसे कब्जा कर लिया, और ये एग्जैक्टली यही था। और मेरे गांव की, मेरे सारे यानी हमारे पुरखों की जमीन चली गई और हम आज भूमिहीन हो गए। तो मैंने कहा फिर आप देखते रहोगे इसी तरह यहाँ के आदिवासी भी बेदखल हो जमीन से? तो उन्होंने कहा नहीं, अब मेरे पास मेरी खाकी वर्दी है और मैं आपका साथ देने वाला हूँ। और जो अफसर हमें धमका रहा था एक दिन पहले कि आप अरेस्ट हो जाओगे और आप सत्याग्रह नहीं कर सकते, वो ही ऑफिसर दूसरे दिन आके हमें ये कहता है कि अब मैं, क्योंकि आपने मुझे मेरी बचपन की याद दिला दी और हमारे अधिकारों की बात भी सामने आ गई और इन महिलाओं की बात से मेरा सब कुछ जग गया कि मैं कौन हूँ और मैं जाने वाला हूँ और इस कंपनी के खिलाफ अब मैं ऑफेंस दर्ज करूंगा। और उसने कहा कि क्या क्या कौन से कानून के, हमने उनको सब बताया कि कौन से कानून का उल्लंघन उन्होंने किया है और कैसे ये रजिस्टर हो सकता है ऑफेंस। वो उसने कहा कि मुझे समय दीजिए, आप आधे घंटे में ये समेट लीजिए यहाँ का आंदोलन और सीधे पुलिस स्टेशन आइए, तब तक मैं उसका पूरा ले। और उसी दिन शाम को उस जिंदल कंपनी के जनरल मैनेजर के खिलाफ वहाँ ऑफेंस दर्ज हो गया कि आदिवासियों को बेदखल करने की कोशिश हुई एट्रोसिटी एक्ट के तहत, और अन्य दो धारा, कुछ धाराएं लगी जिसमें उन पर ये ऑफेंस दर्ज हो गया। ये बहुत बड़ी बात थी कि जिंदल के जनरल मैनेजर के खिलाफ ये ऑफेंस दर्ज हो जाता। उन्होंने बहुत यानी इधर उधर पाँव मारने की कोशिश की, बहुत सारा पॉलिटिकल प्रेशर आया कि ये ऑफेंस दर्ज ना हो, लेकिन वो अफसर जो एक बार समझ गया था इस बात को, उन्होंने फिर उससे वो पीछे नहीं हटा और ये ऑफेंस दर्ज हो गया। उनको हाई कोर्ट में जाना पड़ा, हाई कोर्ट ने हमारा पक्ष लिया। ये 3-4 साल तक लड़ाई चली, लेकिन वो सारी जमीनें जो जिस जमीन का उपजाऊ मूल्य खत्म हो गया था, उनके लिए दूसरी वैकल्पिक जमीन, जितनी जमीन उन्होंने छीन ली थी उससे ज्यादा कुछ लोगों को दुगनी जमीन भी मिली। 11 साल तक कंपनी ने उसको इस्तेमाल किया था, इसलिए उसका कॉम्पेंसेशन मिला और सब लोगों को घर मिले, जिनकी जमीन छीन ली गई थी उनको जॉब्स भी मिले। तो ये सारा फिर इस लंबी लड़ाई के बाद हुआ, लेकिन उसकी पहली नींव वो एक अहिंसक सत्याग्रह ने डाली थी, जिसमें हमने ना पत्थर फेंका, ना हाथ उठाया, ना बहुत ऊंची आवाज में बात की, लेकिन अधिकार और न्याय की बात इतने दम के साथ हुई कि वो पुलिस अफसर को भी माननी पड़ी।
बहुत खूब। जो आजकल बहुत लोग हिंसा और घृणा के माहौल से परेशान हैं, उनको आप कुछ एडवाइस दे सकती हैं क्या कि वो अपने रोज के जीवन में कैसे अहिंसा को अपनाएं या उसकी तरफ बढ़ने की कोशिश करें?
जब हम ये SEZ के खिलाफ भी लड़ाई लड़ रहे थे, वहाँ युवा जो कार्यकर्ता थे वो आके हमें ये पूछते थे कि आपके रास्ते खत्म हो जाएंगे ना तब हमको बताना, क्योंकि ये सारा अहिंसा वहिंसा वाला और Gandhi जी का चक्कर जो आपके दिमाग में है, उससे जब आप थक जाओगे तब हमको बताना, हम सही रास्ता ले लेंगे। और वो हमेशा उनकी ये चाल चलती थी कि आंदोलन जब भी हम प्लान करते थे कुछ करेंगे, पत्थरबाजी करेंगे या, तो हमेशा ये बहुत बातचीत के बाद इनको रोकने में हमें हमेशा उसमें हम सफल हो पाए। लेकिन जब इस पूरी लड़ाई का असर दिखने लगा और लड़ाई के बाद उनको समझ में आया कि अहिंसा की लड़ाई भी रिलायंस जैसे इतने मजबूत और ताकतवर कॉर्पोरेट के सामने हम खड़े हो सकते हैं, और जो कहता है कि कर लो दुनिया मुट्ठी में, ये जिनका नारा है, उनके सामने एक किसान, एक आम किसान खड़े होके अपनी ताकत जता सकता है और उसी ताकत के सहारे अपनी जमीन को की रक्षा कर सकता है। ये एक बहुत बड़ा सबक था। तो ये सबक लेके जो हमारे अनुभव से सीख हमने पाई है, उसी सीख को लेकर हम आज के युवाओं को, नौजवानों को ये कहेंगे कि ये कोई निडरता की, ये डरपोकों की बात नहीं है। निडरता से आप पेश आओगे तो और आज जिस तरह की सरकार इस देश में है और पूरी दुनिया में ही जिस तरह का फांसीवाद फैलाया जा रहा है और पूंजीवाद और फांसीवाद हाथ हाथ में हाथ डाल के उनका एक पूरा स्ट्रॉन्ग जो नक्सस बना है, उसके खिलाफ अगर लड़ना है तो निडरता से ही लड़ना होगा और अहिंसा से लड़ना होगा। हम एक हथियार उठाएंगे तो उनके हाथ में हजारों हथियार। ये प्रैक्टिकल बात है, लेकिन हम क्यों उतरे हैं इस काम में, हम ये संगठन का काम भी क्यों चल रहा है? अगर ये आने वाली जनरेशन के लिए है, अगर आने वाली जनरेशन को एक तरह की सुरक्षा मिले, स्टेबिलिटी मिले, उनका लाइफ शांतिपूर्ण हो, पीसफुल हो, अगर ये हमारा मकसद है तो उसी राह पे हमको चलना होगा जो उस तरह की शांति पैदा करे। तो जो हमेशा यानी ये कहा गया है और एक रेटोरिक जैसे बन गया है कि किसी ने मेरी आंख छीन ली या मुझे मारा तो मैं उसकी दोनों आंखें छीन लूंगा तो सारे सारे अंधे हो जाएंगे। और उस तरह की राह पर नहीं चलना है, उस तरह की राह पर मानवीय संस्कृति नहीं चली है। आज तक जो भी पूरी ह्यूमन सिविलाइजेशन का सफर रहा है उसमें हिंसा का दौर रहा है, लेकिन उसमें अहिंसा का दौर भी उतनी, उससे भी ज्यादा ताकत से चला है। और जो निर्मिति है, जो रचना है, जो निर्माण है, जो नवनिर्माण है, वो अहिंसा के रास्ते से आया है, वो हिंसा के रास्ते से नहीं आया है। तो ये सिर्फ शब्दों में कहने की बात नहीं है, इसके साथ कृति यानी एक्शन भी होना चाहिए, जो Gandhi जी हमेशा करते रहे कि वो भाषा में बहुत कम बोले, यानी सिर्फ शब्द उनके लिए प्रमाण नहीं थे, उनकी एक्शन, उनका संघर्ष, उनकी जिंदगी, वो जिंदगी ही सीख थी। तो मुझे लगता है कि ऐसी बहुत सारी जिंदगियां हैं, ऐसे बहुत सारे लोग अपनी अपनी जगह पर हैं, वो आदिवासी है, वो किसान है, वो मजदूर है, वो किसी कारखाने में काम कर रहे हो या कोयले के भट्टों पर काम कर रहे हो, उनकी उनकी जिंदगी की सीख है और जो अहिंसा से आगे बढ़े हैं। आज देश भर में तो ऐसी बहुत सारी जगह पे लड़ाइयाँ चल रही है और हिंसक लड़ाई जितनी चल रही है उससे बहुत ज्यादा अहिंसक लड़ाई चल रही है। और हिंसा की लड़ाई को जिस तरह से कुचला जा रहा है उसकी तुलना में अहिंसा की लड़ाई को कुचलना मुश्किल है, क्योंकि बहुत सारे निडर लोग जब सामने खड़े रह जाते हैं तब स्टेट पावर, कॉर्पोरेट पावर या किसी पूंजीवादी ताकत के सामने भी वो कम नहीं होंगे। तो ये डिसेंट्रलाइज तरीके से, विकेंद्रित तरीके से जो ताकत निडरता से पैदा होती है, उस ताकत के सहारे बहुत लोग अपनी अपनी जगह पर अगर खड़े होंगे तो उनको चुप कराना, उनको मिटाना, उनको कुचलना असंभव है किसी भी ताकत के। तो ये कहना और बार बार कहना और ये अपनी एक्शन के साथ कहना, अपनी अनुभव की सीख के साथ कहना, ये बहुत जरूरी। तो जैसे हम काम कर रहे हैं, बहुत सारे साथी इस देश में और पूरी दुनिया में कर रहे हैं, तो इन्होंने अपनी आवाज को और बुलंद करना होगा, एक एक की आवाज दूसरे की आवाज से मिलानी होगी। और जिस स्टेज पर, जिस दौर में इस पूरी सिविलाइजेशन के हम खड़े हैं, हमारी एक हिस्टोरिकल जिम्मेदारी है कि आने वाली जनरेशन्स में अहिंसा का विचार जाना चाहिए और वो ही सिविलाइजेशन को आगे ले जाएगा। तो ये सिर्फ 1, 2, 4 साल, 10 साल, 20 साल चलने वाली लड़ाई की बात नहीं है, तो आने वाली जिंदगियों की सफर की बात।
बहुत खूब, बहुत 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 शुक्रिया Ulka.